हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। आज से हम लोग CTET exam के लिए सामाजिक अध्ययन की हिस्ट्री NCERT को बिल्कुल शुरुआत से पढ़ेंगे। क्लास सिक्स से शुरू करेंगे और एट्थ तक की बुक को एक एक करके स्टडी करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अपने टॉपिक पर आते हैं। जो कक्षा छः की यानी क्लास सिक्स की जो इतिहास की किताब है हिस्ट्री की, इसका नाम है हमारे अतीत। तो इसी से शुरुआत करेंगे और एट्थ तक की सारी किताबों को पढ़ेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो अध्याय एक है प्रारंभिक कथन। अध्याय पहला है प्रारंभिक कथन, क्या, कब, कहाँ और कैसे। तो रसीदा का सवाल है ये। रसीदा बैठी अखबार पढ़ रही थी, अचानक उसकी निगाह एक सुर्खी पर पड़ी, सौ साल पहले। वह सोचने लगी कि यह कोई कैसे जान सकता है कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था। तो कैसे पता लगाएं? यह जानने के लिए कि कल क्या हुआ था तुम रेडियो सुन सकते हो, टेलीविज़न देख सकते हो या फिर अखबार पढ़ सकते हो। साथ ही यह जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिसे उस समय की स्मृति हो। लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था यह कैसे जाना जा सकता है? अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं? तो अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है। क्या-क्या जाना जा सकता है? जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे। हम आखेटकों, आखेटक मतलब शिकारी, पशुपालकों, कृषकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकारों, संगीतकारों या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। यही नहीं, हम यह भी पता कर सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन-कौन से गीत गाते थे। लोग कहाँ रहते थे? तो मानचित्र एक, पृष्ठ दो में मानचित्र एक में नर्मदा नदी का पता लगाओ। कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी के तट पर रहते थे। किस नदी के तट पर? नर्मदा नदी के तट पर। यहाँ पर रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ संग्राहक थे जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे। अपने भोजन के लिए भी जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों का यहीं से संग्रह किया करते थे। वे जानवरों का आखेट शिकार भी करते थे।
अब तुम पश्चिम की सुलेमान और कीरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। इसी क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान थे जहां लगभग आठ हजार वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं तथा जौ जैसी फसलों को उपजाना आरंभ किया। उन्होंने भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ये लोग गांव में रहते थे। उत्तर पूर्व में गा, गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता लगाओ। ये कुछ अन्य क्षेत्र ऐसे थे जहाँ कृषि का विकास हुआ, जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया। वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित। तो इस मैप में पता लगाना है, नर्मदा नदी की तट पर सबसे पहले लोग रहते थे, संग्राहक थे, तो ये सब इस मैप की में ऊपर लिखा है जो इस मैप में पता लगाना है। मानचित्र पर सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। तो मानचित्र में सिंधु और सिंधु नदी की सहायक नदियाँ, तो ये रही सिंधु नदी, इसकी सहायक नदियाँ आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बतानी है। ये सिंधु नदी रही, इसकी सहायक नदियाँ बतानी है। सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती है, यानी छोटी छोटी नदियाँ होती हैं वो साथ में चलती हैं और आगे चलकर एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं, तो उन्हीं को सहायक नदियाँ कहते हैं। लगभग 4700 वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। गंगा व इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ, इसको भी याद रखिए। गंगा तथा इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। गंगा के दक्षिण में नदियों का आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध नाम से जाना जाता था। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे। उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई। लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा की। कभी कभी हिमालय जैसे ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तान, नदियों तथा समुद्रों के कारण यात्रा जोखिम भरी होती थी। फिर भी ये यात्रा उनके लिए असंभव नहीं थी। अतः कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। कभी कभी सेनाएं दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए जाती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव तथा एक कस्बे से दूसरे कस्बे जाया करते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों की खोजने की चाह में उत्सुकतावश भी यात्रा किया करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का अवसर मिला। आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं?
एक बार फिर से मानचित्र एक को देखो, पहाड़ियां, पर्वत, समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। हालांकि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था, जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके। वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सके तथा गहरे समुद्रों को पार कर सके। उपमहाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए। लोगों के इस आवागमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने, यहाँ तक कि भोजन बनाने के नई तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे। अब देश के नाम। अपने देश के लिए हम प्रायः इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द जो है इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। यहाँ से अपने इम्पोर्टेंट काम की चीज़ है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। आगे तो बताया गया था पहले कि क्या कैसे एक दूसरे से सभी लोग जुड़े हुए हैं। अब इसमें यहाँ से काम की चीज़ें हैं। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ। लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर जाने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिदोस अथवा इंदोस और इसी नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। किसने? ईरानियों और यूनानियों ने। भरत का नाम, भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। इस समूह का उल्लेख संस्कृत की आरंभिक कृति ऋग्वेद में भी मिलता है। बाद में इसका प्रयोग देश के लिए होने लगा। अब अतीत के बारे में कैसे जानें? अतीत की जानकारी हम कई तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती कही जाती हैं। अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्यू स्क्रिप्ट शब्द लैटिन लैटिन शब्द मैन्यू, जिसका अर्थ हाथ है, से निकला है। ये पांडुलिपियां प्रायः ताड़ पत्थरों अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भूर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी जाती थी। अब ये जो यहाँ लिखा है, ताड़ पत्रों से बनी पांडुलिपि का एक पृष्ठ यहाँ छपा है। यह पांडुलिपि लगभग एक हजार वर्ष पहले लिखी गई थी। किताब बनाने के लिए ताड़ के पत्तों को काटकर उनके अलग अलग हिस्सों को एक साथ बांध दिया जाता था। भूर्ज पेड़ की छाल से बनी ऐसी एक पांडुलिपि को तुम यहाँ देख सकते हो। ये पांडुलिपि बनी हुई है, छपी हुई है यहाँ पर। आगे देखते हैं, इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को कीड़ों ने खा लिया तथा कुछ नष्ट कर दी गई। फिर भी ऐसी कई पांडुलिपियां आज भी उपलब्ध हैं। प्रायः ये पांडुलिपियां मंदिरों और विहारों में प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं व व्यवहारों, राजाओं के जीवन, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इस, इनके अतिरिक्त हमारे यहाँ महाकाव्य, कविताएँ तथा नाटक भी हैं। इनमें से कई संस्कृत में लिखे मिलते हैं, जबकि अन्य प्राकृतिक और प्राकृत और तमिल भाषा में मिलते हैं। प्राकृत भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। हम अभिलेखों का अध्ययन भी कर सकते हैं। ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए मिलते हैं। कभी कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें। पत्थर पर लिखवा देते थे राजा राजा महाराजा शासक जो होते थे, ताकि काफ़ी समय तक ये बने रहें और लोग इन्हें देख सकें। कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिनमें राजाओं तथा रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों का विवरण उत्कीर्ण करवाए। उदाहरण के लिए प्राय शासक लड़ाइयों में अर्जित विजयों का लेखा जोखा रखते थे। इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएँ अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति पुरातत्वविद कहलाता है। वो याद रखना है। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों, सिक्कों की प्राप्ति के लिए छानबीन तथा खुदाई भी करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएँ पत्थर, पक्की मिट्टी तथा कुछ धातु की बनी हो सकती हैं। ऐसे तत्व कठोर तथा जल्दी नष्ट न होने वाले होते हैं। जैसे ये ये प्राचीन समय के हैं, जैसे ये मटकी है, ये पत्थर के टुकड़े हैं, ये इतने जल्दी नष्ट नहीं हो सकते हैं, तो ये इनको पुरातत्वविद होते हैं, इनके बारे में अध्ययन करते हैं। पुरातत्वविद जानवरों, चिड़ियों तथा मछलियों की हड्डियां ढूंढते हैं। इससे उन्हें यह जानने में मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। वनस्पतियों के अवशेष बच्चे अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं। अब जो अन्न का दाना है वो तो सड़ जाएगा, लेकिन अगर बचा हुआ जला हुआ है तो उसके कुछ टुकड़े जो हैं वो बच जाते हैं। क्या पुरातत्वविदों को बहुधा कपड़ों के अवशेष मिलते होंगे? पांडुलिपियों, अब ये तो पता नहीं है कि कपड़ों के अवशेष मिलते होंगे कि नहीं। पांडुलिपियों, अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के लिए पांडुलिपियों, अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के लिए इतिहासकार प्रायः स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। इतिहासकार उन्हें कहते हैं जो अतीत का अध्ययन कहते हैं, जो अतीत का अध्ययन करते हैं, जो बीत चुका है उसके बारे में अध्ययन करते हैं, तो उन्हें इतिहासकार कहा जाता है।
स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना बहुत रोचक हो जाता है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर रूप में कर अतीत को जानने का प्रयास करते हैं। अब अतीत एक या अनेक, इसके बारे में भी जान लीजिए। क्या तुमने इस पुस्तक की शीर्षक हमारे अतीत पर ध्यान दिया? यहाँ अतीत शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया। ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया कि अलग अलग समूह के लोगों के लिए अतीत के अलग अलग मायने थे। उदाहरण के लिए पशुपालकों अथवा कृषकों का जीवन राजाओं तथा रानियों के जीवन से तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकारों के जीवन से बहुत भिन्न था। जैसा कि हम आज भी देखते हैं, उस समय देश के अलग अलग हिस्सों में लोग अलग अलग व्यवहारों रीति रिवाजों का पालन करते थे। उदाहरण के लिए आज अंडमान द्वीप के अधिकांश लोग अपना भोजन मछलियाँ पकड़कर, शिकार करके, फल फूल संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्य आपूर्ति के लिए अन्य व्यक्तियों पर निर्भर करते हैं। इस तरह के भेद अतीत में भी विद्वान थे। आज भी अनेक तरीके के भेद हैं, क्योंकि हम लोग जो है दूसरों पर आश्रित है, किसानों पर आश्रित है। ऐसे ऐसे ही पुराने जो अतीत में थे, ऐसे भी लोग दूसरों पर आश्रित भी थे और कुछ आत्मनिर्भर भी थे। ऐसा आज भी है। इसके अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है। उस समय शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे। शासक जो थे, जो विजय प्राप्त करते थे, तो उनका लेखा जोखा वो रखते थे। यही कारण है कि हम उन शासकों तथा उनके द्वारा लड़ी जाने वाली लड़ाइयों के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं, क्योंकि जो शासक थे, जो उनके द्वारा युद्ध होते थे, लड़ाइयाँ होती थी, उनका विवरण रख लिया जाता था। तभी तो इतिहासकारों को ये स्रोत के रूप में प्राप्त हुई है, तभी तो लड़ाइयों और युद्धों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई है। जबकि शिकारी, मछुआरे, संग्राहक, कृषक अथवा पशुपालक जैसे आम आदमी प्रायः अपने कार्यों पर लेखा जोखा नहीं रखते थे। पुरातत्व की सहायता से हम उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है। हालांकि अभी भी इनके बारे में बहुत कुछ जानना शेष है। अब तिथियों का मतलब भी समझ लीजिए। अगर कोई तुमसे तिथि के विषय में पूछे तो तुम शायद उस दिन की तारीख, माह, जैसे कि 2000 या इसी तरह का कोई वर्ष बताओगी। वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। अतः 2000 वर्ष पहले 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य ईसा मसीह जन्म ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष के बाद से है। ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी तिथियां ईसा पूर्व के रूप में जानी जाती हैं। इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हुए वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे।
इतिहास और तिथियां, इनके बारे में भी इसमें कुछ इम्पोर्टेंट लिखा है, इसको पढ़ लीजिए। अंग्रेजी में बीसी और हिंदी में कहते हैं ईसा पूर्व का तात्पर्य क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व होता है। कभी कभी तुम तिथियों से पहले एडी हिंदी में ई लिखी लिखा पाती हो। यह एनो डोमिनी नामक दो लैटिन शब्दों से बना है, जिसका अर्थ है ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से। कभी कभी एडी की जगह सीई तथा बीसी की जगह बीसीई का प्रयोग होता है। सीई अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा तथा बीसीई का बीसीई का बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया है। भारत में तिथियों के इस रूप का लग, प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था। कभी कभी अंग्रेजी के बीपी अक्षरों का प्रयोग होता है, जिसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट वर्तमान से पहले है। आओ याद करें, आओ चर्चा करें। ये याद करने के लिए और ये चर्चा करने के लिए। तो इनको मिलान करना है, तो चलिए इनको मिलान कर देते हैं। नर्मदा घाटी, इसका होगा शिकार तथा संग्रहण, आखेट तथा संग्रहण। इससे नहीं, ये गलत हो गया है, इससे पहले गलत, इसमें माउस जो है वो थोड़ा सा हिल गया था। और मगध का होगा पहला बड़ा राज्य, नर्मदा घाटी इसमें। गारो पहाड़ियाँ आरंभिक कृषि, तो इसको इससे कर किया जाएगा। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियाँ प्रथम नगर और गंगा घाटी लगभग 2500 वर्ष पूर्व के नगर। तो ये इसको मिलान कर दिया। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। Thank you.